उनसे हम जानेंगे कि बापू को जमीन आवंटन नहीं कर रही है सरकार, तो इसके विषय में हिंदूवादी संगठनों का क्या कहना है।
बापूजी की संस्था को कुंभ जैसे पर्व में और एक हिंदू संगठन को जगह न देना बहुत ही दुर्घा दुर्भाग्यपूर्ण है, दुख का विषय है।
कई सालों से बापू की संस्था और उनके भक्त हिंदू के लिए बहुत सारा काम करने हैं, वो काम को देख के उनको ज़मीन देनी चाहिए।
वो कुंभ मेले में भी ज़मीन देनी चाहिए आशारामजी बापू को।
वो हिंदू धर्म से दूर ले जा रही है, उनके लिए कुंभ मेले में जगह दी गई है। तो कहीं ना कहीं कुंभ को एक राजनीतिक अखाड़ा बनाने का जो प्रयत्न हो रहा है वो बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और अखाड़ा परिषद आदि समस्त साधु समाज के आगे नतमस्तक होकर हम निवेदन करते हैं कि आज बापू की नहीं, आप लोगों की प्रतिष्ठा दांव पे लगी है। आपने ही कुछ साल पहले बंबई में धर्म रक्षा मंच में तेरह अखाड़े वाले, तेरह अखाड़े के माननीय अध्यक्ष समस्त साधु समाज मिलकर बापूजी को अध्यक्ष घोषित किया था। आज आशाराम बापू जेल में नहीं है, आज भारतीय संस्कृति जेल में है। कुछ ऐसे व्यक्ति है राजनीतिक पदों पे, बड़े पदों पे, जिनके द्वेष भावना के शिकार हो रहे हैं बापू। ऐसे ही आशाराम बापू आज जो सह रहे हैं ना, वो जितना सह रहे हैं उतना ही शासक के लिए, प्रशासन के लिए घातक है।
अखाड़ा परिषद और सरकार से भी ये लोग निवेदन करना चाहते हैं कि बापू ने पिछले 50 सालों से जो समाज उत्थान के कार्य किए, उस वजह से बापू को जमीन मिलनी चाहिए। हमारे साथ बात करने के लिए कुछ हिंदूवादी संगठन के लोग हैं, तो उनसे हम जानेंगे कि बापू को जमीन आवंटन नहीं कर रही है सरकार, तो इसके विषय में हिंदूवादी संगठनों का क्या कहना है। पहले उनका परिचय ले ले। हाँ, क्या नाम है आपका?
अरुण गौड़। मेरा मुख्य विषय धर्मांतरण को रोकना, और पिछले 15-17 सालों से पूरे देश भर के आदिवासी क्षेत्रों में हम घूमते रहते हैं। उड़ीसा है, छत्तीसगढ़ है, और वहाँ पर किस तरह से अपने संस्कृति की रक्षा हो और जो भोले वाले आदिवासियों को गुमराह करके धर्मांतरित किया जाता है वो फिर से अपने संस्कृति में डटे रहे, इसी से हमारे देश की सुरक्षा है और इसी सेवा में हम निरंतर लगे हुए हैं। आज देश के करोड़ों लोग जानते हैं, उसके साक्षी हैं, बड़े बड़े मिनिस्टरों ने स्वीकार किया है। जब आशारामजी बापू व्यासपीठ पर सत्संग किया करते थे, आपने देखा है कई प्रधानमंत्री वहाँ आया जाया करते थे और शायद देश का ऐसा कोई भी प्रतिष्ठित मंत्री नहीं होगा जो उनके पास ना आया हो। और चूंकि उन्होंने कार्य किया है देश के लिए।
अरुण भाई, अभी कुंभ मेला चलने वाला है, तो संत आशारामजी बापू को कुंभ मेले में जमीन आवंटन नहीं कर रहे, तो उसके विषय में क्या कहना चाहोगे?
बड़े दुख की बात है, दुर्भाग्यपूर्ण है और ये किसी न किसी रूप से एक राजनीतिक द्वेष के शिकार हो रहे हैं बापू। और हम ये नहीं कह रहे हैं, हम किसी पार्टी को लक्ष्य नहीं बना रहे हैं, लेकिन निश्चित रूप से कहीं ना कहीं कुछ ऐसे व्यक्ति है राजनीतिक पदों पे, बड़े पदों पे, जिनके द्वेष भावना के शिकार हो रहे हैं बापू। और ये केवल इतना ही नहीं है, उनके जो पाँच करोड़ फॉलोअर्स हैं, अनुयायी हैं, उनके लोकतांत्रिक अधिकारों की भी ये हत्या है। वो जो आज कुंभ मेला में आना चाहते थे, बापूजी के को अगर कैंप आवंटित होता, वो उससे वंचित रहेंगे। तो कहीं ना कहीं कुंभ को एक राजनीतिक अखाड़ा बनाने का जो प्रयत्न हो रहा है वो बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है।
लेकिन सर, सरकार का तो ये कहना है कि अखाड़ा परिषद इसका विरोध कर रहा है। नरेंद्र गिरी जी महाराज ने इनको फर्जी संत की सूची में डाला है, इस वजह से सरकार इनको जमीन नहीं दे रही है, तो क्या कहोगे उसके?
बिल्कुल ये बात सच्ची नहीं है। कहीं ना कहीं अखाड़े वाले भी, साधु संत भी आज दबाव में हैं और राजनीतिक प्रेशर में हैं, क्योंकि जब उनके पास मिलने जाते हैं तो वो कहते हैं कि भाई हम क्या करें, हमारे ऊपर प्रेशर है और राजनीतिक दबाव इतना ज़्यादा है कि वो आज उस दबाव से दबे हुए हैं और वो न चाहते हुए भी इस प्रकार का अगर कहीं निर्णय दे रहे हैं तो ये बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। और क्योंकि उज्जैन कुंभ में नरेंद्र गिरी जी ने बहुत ही अच्छे तरीके से बापूजी का पक्ष रखा था और अखाड़ा परिषद के जो महामंत्री हैं महामंत्री हैं और उन्होंने भी बहुत ही सुलझे हुए तरीके से बापू का पक्ष रखा था। डॉक्टर अवधेशपुरी जी महाराज हैं जो महानिर्वाणी अखाड़ा के महामंत्री भी हैं, उन्होंने तो यहाँ तक कहा था कि जो बापू ने किया है वो कोई दस जन्म में नहीं कर सकता। अखाड़े परिषद वाले खुद भी जानते हैं कि असली साधु कौन है, नकली साधु कौन है। राम जन्मभूमि न्यास के माननीय अध्यक्ष परम पूज्य नृत्य गोपाल दास जी ने स्पष्ट शब्दों में उज्जैन कुंभ में परम पूज्य बापूजी का समर्थन किया था कि बापूजी निर्दोष हैं। डॉक्टर रामविलास वेदांती जी अयोध्या से हैं, एमपी रह चुके हैं और उन्होंने स्पष्ट शब्दों में बापूजी का समर्थन किया था।
पच्चीस अप्रैल के फैसला आने के बाद बापू को आजीवन कारावास सजा होने के बाद।
बिल्कुल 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 उन्होंने समर्थन किया था। जहां तक आपने कहा असली और नकली साधु की पहचान, हम नहीं जानते कि अखाड़ा परिषद ने किन मापदंडों के आधार पर नकली और असली साधु की लिस्ट बनाई, लेकिन हम आपसे पूछते हैं, हम देशवासियों से पूछते हैं, जिन्होंने करोड़ों लोगों का व्यसन छुड़ाया वो असली या नकली? जिन्होंने लोगों को सही मार्ग में चलाया वो असली या नकली? या जो लोग गांजा पी के पड़े हैं, दारू पी रहे हैं, मांस मच्छी खा रहे हैं और हिंदुओं के खिलाफ में बोल रहे हैं और उसके बाद भी सरकार उनका प्रोटेक्शन कर रही है। आज सच में बड़ी वेदना का विषय है। आज पूरा हिंदू धर्म को ख़त्म कर देने की बड़ी सोची समझी साजिश चल रही है। विदेशी ताकतें इसमें पूरे जोर से लगी हुई है और कहीं ना कहीं सरकार भी उनका हथकंडा बनती जा रही है। अगर वो सोच रही है कि हिंदू धर्म को ख़त्म करके हिंदुओं हिंदुओं को दबा करके वो इस देश पे शासन कर पाएगी, तो आपको एक उदाहरण देता हूँ। पंडित मदन मोहन मालवीय जी ने जवाहरलाल नेहरू को प्रयाग कुंभ में उनका कंधा थपथपाते हुए कहा था कि नेहरू, अगर इस देश पे राज करना है तो इन हिंदुओं का आदर करना पड़ेगा। इसलिए मैं फिर से अपील करता हूं सरकार से और विश्व हिंदू परिषद से भी अपील करता हूं कि आज जो अन्याय हो रहा है बापूजी की संस्था के साथ, अगर उन्हें कुंभ में जगह न दी गई तो कहीं ना कहीं आप भी कटघरे में खड़े होते हैं। पर पाँच करोड़ साधकों का विश्वास आपसे टूटेगा, इसलिए आप भी सहयोग करें, उन्हें जमीन देने में मदद करें।
आपने बताया कि कुछ राजकारण, कुछ राजनीतिक लोग नहीं इच्छ रहे, तो ऐसे कौन लोग हैं जो बापू को जमीन आवंटन करने में बाधा पैदा कर रहे हैं?
हम किसी पार्टी का नाम ले रहे हैं, नहीं ले रहे हैं, लेकिन मैंने कहा कि राजनीतिक बड़े पदों पर आसीन कुछ ऐसे तत्व हैं, इन्हें गिने, जिनका बहुत ही बड़ा रोल है बापूजी को बाहर ना आने देने में। उनको ऐसा शायद लगता है कि बापू हमेशा बेबाक तरीके से अपनी बातों को रखते हैं और उससे हमें नुकसान हो सकता है, क्योंकि बापू ने पिछले पाँच सालों में जो जेलों में जो यातनाएं सही है, जो झेला है, वो अकल्पनीय है। एक बयासी साल के संत को असंवैधानिक तरीके से, संविधान में ऐसा नहीं है कि अस्सी साल के बाद लाइफ टाइम आजीवन कारावास की सज़ा हो सके, और ऐसे केस में जिसका कोई प्रूफ ही ना हो। जब डॉक्टर स्वामी खुद कह रहे हैं कि भी लड़की ने, लड़की के एफआईआर में ही कहीं आरोप नहीं है कि मुझे बलात्कार हुआ है, तो आप ऐसे कैसे, ऐसे केस पे कैसे आप इतनी बड़ी सज़ा दे सकते हो?
और लेकिन हमने ये भी सुना कि वहाँ ऐसी संस्थाओं को भी जमीन आवंटन कराई जा रही है जो हिंदू संस्कृति के विरोध में जो लोग काम कर रहे हैं, ऐसे लोगों को भी वो लोग जमीन दे रहे हैं।
बिल्कुल सही बात है, आपने बिल्कुल सही कहा। हाँ, ऐसी संस्थाएं भी हैं, बिल्कुल है, और उसमें एक प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी है। हमारे भारतीय संस्कृति के जितने भी संप्रदाय हैं, चाहे वो शिव जी को मानते हो, चाहे गणेश जी को मानते हो, चाहे किसी भी संप्रदाय से जुड़े हुए हो, चाहे वो वो सभी गीता को मानते हैं, रामायण को मानते हैं, वेदों को मानते हैं, उपनिषदों को मानते हैं। लेकिन ब्रह्मा कुमारी एक ऐसी संस्था है जो रामायण को कपोल कल्पित बोलती है, गीता को झूठ बोलती है। वो कहती है कि आटे में जितना नमक सच्चा उतना ही गीता सच्चा सच्चा।
उनका गीताकार कोई शिव बाबा है। तो ऐसी संस्थाएं जो हिंदू धर्म का चोला पहनकर कालनेमी की तरह हिंदू धर्म का खंडन करते हुए अपने संप्रदाय को बढ़ाते जा रही है, मतलब वो हिंदुओं को बरगला कर हिंदुओं हिंदू धर्म से दूर ले जा रही है, उनके लिए कुंभ मेले में जगह दी गई है। तो इससे सिद्ध होता है कि कहीं ना कहीं कुंभ मेले को भी अब धीरे धीरे विदेशी षड्यंत्रकारी शक्तियां धर्मांतरण का अड्डा न बना लें। इसलिए बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण है। और मैं तो साधुवाद देता हूं आपके चैनल को, रफ्तार न्यूज़ को, कि आप इस प्रकार की बातें उठाते हैं। और हम तो आपके माध्यम से अपील करना चाहते हैं पूरे देश की जनता को, जो भी हिंदू धर्म के प्रति कुछ भी आस्था रखते हैं, कि आप देखिए, आप सोचिए, आप समझिए कि आसाराम बापू हो, चाहे स्वामी नित्यानंद हो, चाहे हम तो कहते हैं कि बाबा राम रहीम हो। अरे आज संसद भवन में आधे से ज़्यादा तो कैसे कैसे नेता बैठे, उनकी फाइल खोलो तो आपको पता चले कि कौन बैठा है संसद में। और जो साधु संत समाज में सेवा कर रहे हैं उनके ऊपर आप कुछ भी झूठे आरोप लगवा कर, क्योंकि आपके हथकंडे वो नहीं बन रहे हैं, क्योंकि आपके राजनीतिक हथकंडे वो नहीं बन रहे हैं, आपके कहने पे नहीं चल रहे हैं, इसलिए आप उनके ऊपर आरोप लगाकर आपको जेल में ठूस दोगे, कैसे चलेगा ये? थोड़े दिन की घटना है, आप जानते हैं, केरल में सेक्स स्कैंडल हुआ, लुधियाना का पादरी था, हाँ बिशप था, पादरी बिशप था, वहां के बहनों ने रैलियां निकाली, अनशन किए, धरना दिए, उसके बाद भी सिर्फ 21 दिन के अंदर उसको बेल मिल गया। तो क्या आपको ऐसा नहीं लगता है कि ये 100 करोड़ हिंदुओं के साथ विश्वासघात हो रहा है? लोकतंत्र के नाम पर लोकतंत्र की हत्या हो रही है। आज आशाराम बापू जेल में नहीं है, आज भारतीय संस्कृति जेल में है। आज अगर उनके करोड़ों फॉलोअर्स जिन्हों जिन जि, जिनको उन्होंने व्यसन मुक्त कराया, जिनको उन्होंने राष्ट्रभक्ति का पाठ पढ़ाया, आप उनके जीवन को देखिए, वो राष्ट्र के लिए उपयोगी हैं या घातक हैं, फिर आप निर्णय कीजिए। हम तो पूरे देश के वासियों को अपील करते हैं कि अन्याय अत्याचार कब तक, आखिर आप क्यों नहीं देख रहे हैं आंख खोलकर कि पचास साल से बापू ने क्या किया है। एक कोई लड़की खड़ी होकर कह दे, अरे आज तो पिक्चर के हीरोइन पैसे फेंको और तमाशा देखो करती है, हम तो किसी के सामने किसी को खड़ा कर देंगे।
अभी वो मी टू कैंपेन चल रहा था, किसी पे भी आरोप डाल दो।
बिल्कुल बिल्कुल, एमजे अकबर के ऊपर आरोप लगा, भाजपा के बहुत बड़े मंत्री थे वो एमजे अकबर, क्या हुआ, क्या वो जेल गए, क्या हुआ वो मामला? कुछ भी नहीं। हम विश्व हिंदू परिषद, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और अखाड़ा परिषद आदि समस्त साधु समाज के आगे नतमस्तक होकर हम निवेदन करते हैं कि आज बापू की नहीं, आप लोगों की प्रतिष्ठा दांव पे लगी है।
आपने ही कुछ साल पहले बंबई में धर्म रक्षा मंच में तेरह अखाड़े वाले, तेरह अखाड़े के माननीय अध्यक्ष समस्त साधु समाज मिलकर बापूजी को अध्यक्ष घोषित किया था। और आज आप किसी राजनीतिक दबाव में अगर आप आकर ऐसा अन्याय का साथ दे रहे हैं तो आप गलत कर रहे हैं। आशाराम बापू के फॉलोअर्स सह रहे हैं। ध्यान रहे, जब गायों की हत्या होती है ना, वो बेजुबान प्राणी है, वो अपनी चीख बोल नहीं सकती, वो अपना रिएक्शन नहीं कर सकती, लेकिन उसकी जो मूंगी चीखें हैं ना, वो भूकंप लाती है, ज्वालामुखी लाती है, महामारी लाती है, बाढ़ लाती है। ऐसे ही आशाराम बापू के शिष्य, चूंकि उन्होंने उनको सज्जनता का पाठ पढ़ाया है, धैर्य का पाठ पढ़ाया है, इसलिए वो आज शांत है। लेकिन उनके हृदय की जो पुकार है ना, आप देख सकते हैं कि तीन राज्यों में क्या हाल हुआ है। बापू के साधक कभी नहीं चाहते हैं कि हिंदू द्रोही शक्तियां आएं शासन में, लेकिन जब अप, हम जिन्हें अपना मानते हैं वही हमारे पीछे छुरा लेके पड़े रहें तो क्या करें, कहाँ जाएं? इसलिए समय रहते अगर वो चेत जाएं तो अच्छा है, वरना कहीं पाँच करोड़ लोगों का उन्होंने और अधिक परीक्षा लेने की कोशिश की तो आने वाले समय में ये अच्छी बात नहीं होगी। सत्ता तो केवल पाँच वर्षों की है और इस संस्कृति को अनादिकाल से भगवान ने रक्षा किया है। साधु संतों ने इस धर्म की रक्षा के लिए कुर्बानियां दे दी। मुगलों की सल्तनत को उखाड़ फेंकने के लिए सिख गुरुओं ने कुर्बानियां दे दी, लेकिन उनके सामने सिर नहीं झुकाया। धर्म सत्ता कभी भी राजसत्ता के सामने नतमस्तक नहीं हुई है। हमारी ये संस्कृति है। संत संत अपने आप को बलिदान दे दिए हैं, लेकिन अन्याय नहीं सहा है। ऐसे ही आशाराम बापू आज जो सह रहे हैं ना, वो जितना सह रहे हैं उतना ही शासक के लिए, प्रशासन के लिए घातक है।
और लोगों से भी बात करेंगे, और लोग भी है। क्या नाम है आपका?
जगदीश भाई।
जगदीश भाई, क्या कहोगे, आज कुंभ मेले की तैयारियां हो रही है, आशारामजी बापू को जमीन आवंटन नहीं कर रही है सरकार, तो उसके विषय में क्या कहोगे आप?
उसके विषय में मैं एक ही चीज़ करूँगा कि आज के आज से कुछ साल पहले जब बॉम्बे के अंदर धर्म रक्षा मंच हुआ था, तब वही अखाड़ा परिषद ने बापू को कहा था कि बापू कोई धर्म के व्यक्ति नहीं है, बट खुद साक्षात धर्म है। तो इसके ऊपर से मैं यही कहूँगा कि महाभारत के युद्ध में कृष्ण भगवान ने एक बार धर्म को जिताने के लिए सूर्य को अस्त होना पड़ा, सूर्य को अस्त करना पड़ा था। वैसे ही बापू कुछ समय के लिए आवरण में आए हैं, बट जैसे ही बाहर आएंगे सबको मानना पड़ेगा कि बापू एक साक्षात धर्म है और धर्म की जीत होगी ही होगी। बापू ने युवाओं के लिए नहीं बट समस्त हिंदू हिंदू धर्म के लिए बहुत कुछ किया है। बापू ने हिंदू संस्कृति बचाने के लिए तुलसी पूजन जैसे नाताल को नाबूद करके तुलसी पूजन जैसा महान पर्व दिया है। वैलेंटाइन डे को नाबूद करके मातृ पितृ पूजन जैसा एक महान पर्व दिया है कि बच्चे अपने माता पिता का सम्मान करें, उसका पूजन करें। ये ऐसे बहुत सारे काम युवाओं के लिए भी किए हैं पूज्य बापू ने।
आपका क्या कहना है कि सरकार को ये बात देखनी चाहिए और बापू को ज़मीन आवंटन करनी चाहिए?
देखनी चाहिए, बहुत कुछ देखना चाहिए, क्योंकि पिछले कई सालों के कई सालों से बापू की संस्था और उनके भक्त हिंदू के लिए बहुत सारा काम करने हैं, वो काम को देख के उनको ज़मीन देनी चाहिए।
आ, क्या नाम है आपका?
जी संतोष यादव।
संतोष भाई, क्या कहोगे, बापू को ज़मीन आवंटन होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
जी होनी चाहिए। जी क्योंकि आज जितने भी साधु संत महात्मा हैं उन्हें कहीं ना कहीं दिल में है कि बाबू सच्चे हैं फिर भी वो अपने दिल की व्यथा बोल नहीं सकते हैं। क्यों? क्योंकि उन पर उनका अधिकार नहीं चलता है किसी और की सत्ता रहती है। इसकी वजह से वो ज़्यादा कुछ बोल नहीं सकते हैं दबाव में आके वो लोग बोल देते हैं। बस यही मैं कहना चाहूँगा।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम नारायण है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि आशारामजी बापू को बेल मिलना चाहिए। वो कुंभ मेले में भी ज़मीन देने चाहिए आशारामजी बापू को।
क्या कहना है आपका?
जी देनी चाहिए।
जी ज़मीन मिलनी चाहिए आशारामजी बापू जी।
यहाँ खड़े सब युवा यही बोल रहे हैं कि कुंभ मेले में आशारामजी बापू को ज़मीन मिलनी चाहिए। अखाड़ा परिषद और सरकार से भी ये लोग निवेदन करना चाहते हैं कि बापू ने पिछले पचास सालों से जो समाज उत्थान के कार्य किए, उस वजह से बापू को ज़मीन मिलनी चाहिए। और आज भी आदिवासी क्षेत्रों के अंदर आप जाके देखो, कोई ईसाई लोग मिशनरियाँ उनको हिंदू से कन्वर्ट करके ईसाई बनाती है, तो बापू के भक्त जाके उनको जीवन जरूरियात हर चीज़ वस्तु देती है और फिर से उनको हिंदू धर्म में वापस लाते हैं। और बापू के भक्त ऐसा नहीं बोलते हैं कि आप केवल बापू को मानो, उनका यही कहना है कि आप भगवान राम को मानो, भगवान कृष्ण को मानो, माता जी को मानो, मतलब आप हिंदू धर्म में बने रहो। तो बापू ने पिछले पचास सालों से जो हिंदू संस्कृति के लिए, जो धर्म के लिए जो काम किया है, तो हिंदूवादी संगठनों का यही कहना है कि इसी वजह से आशारामजी बापू को ये सजा मिली है। कैमरामैन अंजनी के साथ नीलेश ठक्कर, सूरत शहर से रफ्तार न्यूज़।